तो बोल भी जाती है। किस तरह से है। जब सीता जी आ राधरा कर रही थी भवानी मही आ के सामने है। बिने प्रेम बसा भईय भवानी बिने प्रेम बसा भईय भवानी खाशी माला मूरा ते मुशे काने। सुने सिया साते आसी सा हमारी अब पूजा है मनो का मना तो हारी। जा रखना उसमें माला छूट के गिरिया बहुत अब परसार समझाए। और कान में वाज आई है कि सुन सिया सत्य आसी से हमारी और पूज है मनो कामना तुमारी इच्छा बस पूरी होगी। सीता जी लोट है। और जिसमें आज भवानी मैया ने विचार किया कि राजा जनक के यहां बड़ बड़े बीर महारती आएं। अगर और किसी के हाज से धनुष टूट गया तो मेरी बात जूटी हो जाएगी। तो आज भवानी मैया बुलाती किने हैं अपना बचन रखने के लिए द्यानगना सत्यकु में त्रेता में उद्वापुर में बचन की खीमत रखी जाती थी। घाटा मुनाफ़ा नहीं देखा गया केवल बचन को देखा गया और आज का कह देते हैं। भाईया हमाई जीव और हमारे ही काम में नाव है। कित्ती उपलत लेओ। और ये ब्यासफीत के माध्यम से हमारे परिक्षित महराज जी ने सो रुपए का पुरुषकार दिया है हमें परमात्मा सुक्षम्रद्धी देता रहे धन्वाद। तो जैसे ही आज मैया ने विचार किया तो बुलाया कि ने। सोनो अरे शीधर दिहान अरे पचनते परिगाओ भेताए अरे पचनते परिगाओ भेताए अरव शोची समझे के मात बुलाया है अपनो बेताए परिक्षे जी गडेश को बुलाया और गडेश इसे कहा बेटा सुनो क्या? द्धनुस के उपर ब्राजमान हो जाना पर बेटा इतना धान लखना के कोई कितना उबल मार है पर द्धनुस उठाए नहीं ए मैया कैसी बात कर रही है एक एकी तो बात ही का अवे सबरे मिलके उठावे तब भी नहीं उठने दूआ जैसा ही गड़सी चले और तमहतारी फर बोलिए आरे बचन दू भूली मती जाईए जवा उठिके आवे राम धनुसकू बेता तजी आईए जवा उठिके आवे राम धनुसकू बेता तजी आईए जवा उठिके आवे राम धनुसकू मुझा बनुसकू लुचारा जवा उठिके आवे राम धनुसकू बेता आम लठन दो उसंग लए चल कीन आई रहे इंद निराई बड़े बड़े भूब सजे ना जाते लंगन भूमी ऐसी सजवाई आज रंग भूमी सजिया महराज जनक के नगर में और वो पिनाक नाम का धनुस रखा गया चोग और राजा जनक का ये हुकम हुआ कि जो भी इस धन उसको अपने हाँ से उठाकर के तोड़ देगा उसी के गले में सीता परमाला सब राजा रहे हैं ससज के जहां रखना कचू तो तोरबे के चक्कर में कसादी है जावई और कचू जे हमाई कुमस साब बार पांते गई चक्कर में कोई करे हो तो कचू ना दावत तो काई आंगे हैं किस तरह से आर देखी रंगा साल भी साला जनकराजने अपने नगरमे रंगभूमी सजवाई जनकराजने अपने नगरमे रंगभूमी सजुवाई बिश्वा में तरिशी के संग में चली दै दोनों भाई आम्भी स्वाम्मी तरिशी के संगमी चली दयतनों बहाई सोच्या खना नजर जोकने नारी रेयवा न्याम्भी छिरया जाजी मसाला अरदे खीरंग साल बिसाला सोच्या खना नजर जोकने नारी रेयवा अब विशिरया जाले मसाला अरदे खीरंग साल बिसाला जन्ना कर और ये अजय कुमार यादव ग्राम हुसेनपुर से एक हारमाला से हमें सम्मानत किया है परमात्मा लंबी उमर देता रहे इनके करम पेने आगे बढ़ाता रहे जन्ना कर राजय यादेश चरो हे कोई भीर धन शकू तोरे आगरा जन्ना कर राजय यादेश दाओं कोई भीर धन शकू तोरे जन्ना कर राजय के महलन ते सोई छात्री ना तो जोरे आगरा जन्ना कर राजय के महलन शकू तोरे जन्ना कर राजय के महलन शकू तोरे जन्ना कर राजय के महलन शकू तोरे सकला सभामे नजरी करी अकचू बीरा चड़े मन्च नोपे काच्छो कुरासी काच्छो प्रांच नोपे सोय अपन नुरूखे संग्या चले इने हवा काच्छो कुरासी काच्छो प्रांच नोपे अरे देखी रंगा साल विसाला सो अपने कुरूखे संग्या में कैरे अब अरे कैद सुरत के लाला अरे देखी रंगा साल विसाला शनक भाराज ने आदेश करवा दिया जो धन उसको ठाकर के तोड़ देगा सीता उसी के गल में बरमाला अब सम्मन कर रहे हैं वो मन में कह रहे हैं कच्यों माई बोले बार तो बोलें के ए बगवान ए परमात्मा गंगा जी ना आयांगे सब दई देवता पुझवा दिगा सो मारे खीरी चड़ा दिगे वो ही पटूट जाए अब जीना है मालम सब देवतन को देवतों दो पाई में त्या नम्मर आवा का का तोरे का सके उठाई तेल बार भंबन सके छोड़ाई हिला भी ने और जब पूरा समाज बलहीन हुआ है और सब अपने अपने आसन पर बैठ गए थे तो गोश्वामी जी ने क्या लिखाया पर अपनी कलम से अरे शेय सब हूप दशाय कई मारा शेय सब हूप दशाय कई मारा लगे युथावनत रहनता तिगे न संभु सरासन केसे ओ कामी बजन सती मन जेसे दस जार राजाओं ने उठाया है अजब परिक्षे जी बिचार करो दस जार उठाव लेते तो पर साधी किंत होती पर उनको मत काया आपस में विचार करने पहली मिली के उठाय लो बाद में लड़की पैसला कर लेंगे लेकिन ध्यार रखना दस जार राजाओं ने धनस मिलकर कर उठाया पहली बाद में दूसरा